तो बचोंबों या पर आप डिसक्स कर रहे हैं exercise 6 circles का जब दियान से देखिएगा आम दों में questions को ही discuss करेंगे जो exam में आ चुके हैं सबसे पहले बचोंबों के आप एक question discuss करने जा रहे है question number 7 यह बचों question number 7 दियान से देखिएगा है है चुटा question लेकिन तो भी बचों से नहीं हुआ था कुछ confusion था तो question में लिखा है through a fixed point h, k secants are drawn to the circle x square plus y square equal to r square show that the locus of the midpoint of the portion of the sequence intercepted by circle is this बचों यह जब question exam में आता तो गलतियां देखो कौन से गलति वाले point थे बचों ने circle बनाया, circle बनाने के अबाद उन्होंने देखा कि एक fixed point से secant draw की गई है, उनके दिमाग में यह था कि secants तो chord होती हैं तो यह एक line draw की गई, h, k fixed point था, तो उन्होंने क्या किया, यह दो तरह से इसको draw कर दिया इस तरह से draw कर दिया, फिर उन्होंने question पड़ा through a fixed point h, k तो यहाँ पर लिख दिया h, k secants are drawn, अब उनका बाद भी सही थी, क्योंकि secants का मतलब एक से ज़्यादा होगी, हाना, secants are drawn to the circle, circle की equation given थी, show that the locus of the midpoint of the portion of the secant, तो बचो secant कौन सी part होता है, यह होता है secant, ठीक है, अब इसके midpoint का locus निकारना है, तो उसके midpoint के locus को आप h, k थोड़ने let करेंगे, क्योंकि h, k एक fixed point की तरह पहले से given था, पहली गंदी, लोगों ने ध्यान नहीं दिया, इसको दुबार h, k लेट कर लिया, जबकि h, k fixed point की तरह पहले से given था, तो बचों, उसके midpoint का locus निकारना है secant के, तो आप उसको कोई निया point लेट कर लिजे, x1, y1 के, और last में लिख लिजेगा, कि x1 को x से, और y1 को y से replace करेंगे, क्योंकि आप x1, y1 का ही locus निकारने, फिर बचों ने क्या किया, इस question को extend करके, खोदी बढ़ा करेंगे, उसने कहा सिर्फ कि secant के midpoint का ही, क्या निकालना है, locus निकारना है, तो आप चाहे आप midpoint वहां लेट करिए, चाहे midpoint आप यहां लेट करिए, बात तो एक ही है, लेकिन लोगों ने क्या किया, कि यहां पे भी midpoint, उपर भी midpoint, और फिर एक complete circle का formation कर दिया, इस तरह से diagram बनाना start कर दिया, यह सब construction करके, उन्होंने अपना question difficult बना दिया, तो ऐसा बचो कुछ नहीं करना था, आपका time waste हो गया उसमें तो, आपको सरफ एक midpoint का locust निकालना है, तो secant के midpoint का locust निकालने के लिए, तो सबसे पहले आप देखेंगे, कि सर ने आपको खुब सारे standard बताए थे, उन standards को use करिए, और जो है अभी एक जो बेकार सी आपने cord draw कर रखी थी, उसको हटा दीजिए, चलिए, तो अब आप क्या कहोगे, कहोगे सर ये तो एक cord bisected at midpoint x1, y1 का standard हो गया, तो हम इस line की equation तो लिखी सकते हैं, हम इस line की equation तो लिखी सकते हैं, ये जो line है, आपकी कौन सी वाली line, ये line, ठीक है न, तो ये क्या होगी, cord bisected at midpoint x1, y1, तो इसका standard तो हम पहले से ही जानते हैं न, वो क्या होता है, t equal to s1, यही तो होता है, t equal to s1, तो बचो मैंने standard लिखा, जैसा कि आप solution में देख रहे हैं, उसके बाद मैंने कहा, कि हमारी यही cord जो है, वो किस से पास होती है, h, k से पास होती है, उसको बास करा दिया, यानि x को h से, y को k से replace कर दिया, इतना करने के बाद, आपने x1, y1 का Lucas निकालना था, x1 को x से, y1 को y से replace कर, तो question आपका complete होगी, इतना काम करना था, और आपका अंसर आ जाता है, अचा कुछ बचो ने इसको alternative method से भी किया है, तो वो भी चलेगा, कुछ बचो ने क्या करा, कि यह जो आपकी cord थी, उसके आपके पास 2 points है, x1, y1, h, k, तो उसका slope निकल लिया, फिर क्या किया कि circle आपके पास given है, यहनि उसका center भी आपके पास पता है, तो आपने क्या किया कि, आपने यह जो line है, यहनि squad के perpendicular line, उसका भी slope निकल लिया, और दोनों के slope का product minus 1 कर दिया, उससे भी बचो आपका answer आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपके पास circle तो given है न, उसका center आपके पास पहले से ही पता है, 0,0, समझे मैं है बचो, तो यह सारे concept भी use करके, आपका answer निकल आ सकता है, लेकिन आप जब देख रहे हैं कि midpoint का locust निकालना है, और God bisected at midpoint x1, y1 आपको concept पता है, तो आप उसको use करिये, और आपका question समय से पहले हो जाए, ठीक है, ओके बचों, तो अब आपके पास next question आ गया है, next question बचों बहुत ही आसान है, क्योंकि आपने इस तरह के questions भी पहले से करके रखे हैं, वह है 10th का first part, क्या है ध्यान से देखिए, उसमें लिखा हुए, find the locus of the point of intersection of tangents at the ends of the chord of a circle, which touches the circle, तो क्या लिखा है बचों, find the locus of the point of intersection of the tangents at the ends of the chord, तो बचों, chord नजर आ रही है, यह देखू, ends of the chord पे आपने क्या किया, tangent रोंकि, यह है पहली tangent, यह है दूसरी tangent, अब tangents के intersection point का locus निगालना है, तो आपने इसको h, k लिख दिया, तो बचो h, k के respect में यह chord of contact होगी, यह line जो है बचों, क्या होगी, यह line होगी chord of contact, तो chord of contact की equation क्या होती है, t equal to 0, t equal to 0 लगाकर क्या आपने इस line की equation लिख दी, उसके बाद यह line एक given circle को touch करती है, तो बचों यह तो बता चुका हो, कि center से डाला गया perpendicular radius के equal होगा, जैसी बचों आप यह सब लगाएंगे, उसके बाद h को x से, k को y से replace कर देंगे, तो आपके पास क्या आजाएगा, आपके पास locus निकाल करके आजाएगा, point of intersection of tangents का, सबन मैं है, तो question तो बचों बहुत easy है, 10th का first one, उसके बाद बचों हम लोग चलते हैं, 10th के second वाले part के उपर, इसमें लिखा है find locus of middle point of the circle, which passed through a fixed point a, b, तो सबसे पहले क्या लिखा है, लोकस निकालना है middle point of the quads, ओके बचों स्कुछिन को complete कर लीजेगा, इसस find locus of middle point of quads of circle, which passed through a fixed point a, b, तो तुम को सर, quads की midpoint का locus निकालना है, वो तो बहुत आसान होता है, बचों सबसे पहले quads bisected at midpoint, उसका आप concept लगा दीजे, उसके बाद बचों ये quads किस से पास होती है, fix point से पास होती है, a, b से, फिर इसको a, b से pass करा दे, pass कराने के बाद, h को x से replace कर दो, k को y से replace कर दो, आपका रसना जाए, easy है ना, बस वहाँ पर question में थोड़ा सा correction है, कि this is your fine locus of middle point of quads of circle, सब्सक्राइब और आपका question complete हो जाएगा, तो बचो इस exercise के मेने main questions आपको discuss करके बदा रिए,